हाँ, तो Indian Geography का एक चौथा पार्ट है और मेरी बात आपको ध्यान से सुननी है। आपको जैसा कि पता है कि इंग्लिश का ऑलमोस्ट पेपर मैंने जो आपको करवाया था वो कि वो ग्रामर, वो कि वो रूल, वो कि वो क्वेश्चन आंसर, वो कि वो राइटिंग, सब कुछ वही। इसलिए आपको ज्योग्राफी में विश्वास करना है कि ये जो चीज़ें हैं इनको आप One Liner ना समझें, इसमें सब कुछ है, One Liner भी हैं, बड़े क्वेश्चन भी है, सब कुछ है। तबीयत थोड़ी सी ठीक है, ज़्यादा अच्छी नहीं है, वरना तो मैं बहुत कुछ करवा दूंगा, फिर भी हिम्मत रखूंगा, मैं आपके बहुत कुछ कराने वाला हूँ। आपको ये पार्ट फोर देखना है, एक पार्ट और आएगा इसका, उसमें ज़्यादा क्वेश्चन नहीं, पचास साठ क्वेश्चन है पूरे ही। तो अभी के अभी तुरंत आपको Indian Geography कंप्लीट करके साइड में रखनी है। फिर वर्ल्ड ज्योग्राफी जो ह्यूमन ज्योग्राफी अपनी, उसको जल्दी से कंप्लीट करके फिर कल से बड़े वाले क्वेश्चन भी आपको लगाना शुरू कर दूंगा मैं, ठीक है ना। बड़े जिसमें लघुत्तरात्मक और निबंधात्मक, जो भी लघुत्तरात्मक मतलब शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर सभी के, ठीक है। तो ये अपना चैप्टर फोर है ज्योग्राफी का, ह्यूमन ज्योग्राफी, और जो अपना फर्स्ट क्वेश्चन है वो तो इसके नीचे ही है। तो पहला क्वेश्चन अपने आपके सामने है, शुरू करो आंसर लिखना कि राष्ट्रीय महामार्ग फर्स्ट यानी NH first, national highway first जो है वो कहाँ से कहाँ तक है? तो वो है दिल्ली से अमृतसर तक, ठीक है ना, दिल्ली से अमृतसर तक है। सेकंड, राष्ट्रीय जलमार्ग, राष्ट्रीय जलमार्ग फर्स्ट यानी कि जो आपका नेशनल वाटरवे नंबर वन है वो कहाँ से कहाँ तक है? तो गंगा, गंगा तो इसने पूछा क्या है कि किस तो नदी पर है, तो गंगा तो नदी पर है, और फिर किन दो स्थानों पर है, तो हल्दिया और इलाहाबाद, ठीक है ना, ये ध्यान रखना, दो बातें पूछी है। तीसरा, नॉर्थ वेस्टर्न रेल मंडल का मुख्यालय कहाँ पर है, यानी कि जो नॉर्दर्न वेस्टर्न रेलवे है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो वो अपने भाई जयपुर में है, ठीक है ना, जयपुर राजस्थान। अगला, राष्ट्रीय महामार्ग एन एच सेकंड जो है उसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है, इसका भी दिल्ली से कोलकाता तक है, दिल्ली से कोलकाता, उसका अमृतसर था ना, तो दिल्ली कोलकाता तक हो गया सेकंड का। फिर है सामरिक दृष्टि से संवेदनशील क्षेत्रों में सड़क बनाने का कार्य कौन सा संगठन करता है, यानी कि when was Inland Waterways Authority establish in the country, तो वो करता है सीमा सड़क संगठन। कौन करता है? सीमा सड़क संगठन, यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है वो करता है। भारत में वायु परिवहन की शुरुआत जो है वो सन कहाँ से हुई थी, यानी air transport in India started in 1911 से जो है वायु परिवहन की शुरुआत हुई थी। देश के राष्ट्रीय महामार्गों की लंबाई देश की कुल लंबाई का कितना प्रतिशत है, मतलब जितने भी नेशनल हाईवे वो कुल लंबाई जितनी भी सड़कें बनी हुई है उनका दो परसेंट तो नेशनल हाईवे का है, ठीक है ना, ये भी ध्यान रखना। और भारतीय राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण की शुरुआत अगर आपसे पूछे, यानी कि National Highway Authority of India पूछे तो उन्नीस सौ पचानवे, डी इज करेक्ट आंसर. फिर आपका नागपुर योजना जो नागपुर प्लान है वो कब बनाया गया, तो बनाया गया उन्नीस सौ तैंतालीस में। दसवां, देश में सीमा सड़क संगठन कब बनाया गया, यानी कि जो रोड्स ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म्ड है वो कब बनाया गया, उन्नीस सौ साठ में। ग्यारह, नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर, यानी नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर हमारे कहाँ पर है, तो वो है भाई हैदराबाद में, ठीक है ना।
फिर है भारत में सड़कों की दशा सुधारने के लिए 20 वर्षीय सड़क योजना कब आरंभ की गई थी? तो वो की गई थी 1961 में। फिर है स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना किन विशाल महानगरों को जोड़ती है? जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है, वेरी इंपॉर्टेंट है, वो आपके दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, ध्यान रखें जयपुर नहीं है इसमें ना, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, इसका विशेष तौर पे ध्यान रखना है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके आ सकता है सीधा सीधा। 14 वेस्ट सेंट्रल यानी कि जो पश्चिमी मध्य रेलवे है उसका हेडक्वार्टर है भाई जबलपुर, जबलपुर एमपी है ना। 15 देखो, देश में अंतःस्थलीय जलमार्ग प्राधिकरण की स्थापना कब हुई? मतलब इंटीमेट वाटरवे अथॉरिटी जो है स्टेब्लिश कब हुआ? तो वह 1986 में। फिर है जिला सड़कें देश भर की कुल सड़कों की लंबाई का, तो डिस्ट्रिक्ट रोड्स है वो देश की कुल का कितना है? तो कुल का है 14%। कुल जितनी भी सड़कें हैं उनमें जिला सड़कों का प्रतिशत अगर देखा जाए तो 14% है। भारत में वायु परिवहन की शुरुआत अभी अपने पीछे भी किया था एयर ट्रांसपोर्ट, तो 1911 में वो केयर किसका था? फिर पीछे ये वायु परिवहन है ना, एक मिनट के लिए वो भी चेक कर लेते हैं अपन, वो किसका था? ये तो वायु परिवहन है और वो था अपने सीमा सड़क संगठन हो गया, नागपुर योजना, राष्ट्रीय राजमार्ग, अच्छा ये है देश में महानगरीय लंबाई वाला हो गया। वायु परिवहन, वायु परिवहन 1911 में था। तो ये क्वेश्चन कोई बात नहीं रिपीट हो गया अपना ना, बस यही चेक करना था ईयर में, क्योंकि छोटी मोटी गलती हो जाती है। तो वायु परिवहन 1911 में, चलो कोई बात नहीं। अठारहवां, राज्य महामार्ग देश की कुल सड़कों का, ये स्टेट हाईवे पूछ रहा आपसे, वो है कुल सड़कों का मात्र चार परसेंट। जिला वाला तो देखो डिस्ट्रिक्ट का परसेंट तो है आपके चौदह परसेंट, लेकिन राज्यों का है चार परसेंट। तो देखो इसमें क्या होता है, स्टेट हाईवे अलग होता है, नेशनल हाईवे अलग होता है और डिस्ट्रिक्ट हाईवे अलग होता है, पता है ना आपको? डिस्ट्रिक्ट हाईवे, स्टेट हाईवे और नेशनल हाईवे, इनका सबका परसेंट अलग अलग अपने कर लिया है, ध्यान रखना है इसका, अलग से आप लिख लेना एक बार कहीं पर। देश में सर्वप्रथम टीवी का जो है वो प्रसारण कब हुआ? तो टीवी का प्रसारण हुआ भाई 1959। बीसवें क्वेश्चन देखो, भारत में सड़क परिवहन का पहला गंभीर प्रयास जो है वो नागपुर योजना बनाकर ही जो है बेसिकली किया गया, ठीक है ना। और सड़क जाल के हिसाब से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है सड़कें बिछाने के चक्कर में, तो हमें सेकंड रैंक के ऊपर, ठीक है ना, जो अपन चैप्टर पढ़ा था सेकंड पोजीशन पर सड़कें, मतलब काफी अच्छी यहाँ पर सड़कें देश में है। उत्तर दक्षिण तथा पूर्व पश्चिम गलियारे का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो बेसिकली मतलब जो north south and east west corridors है उसका मुख्य, हमारा मुख्य उद्देश्य मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि जम्मू व कश्मीर के श्रीनगर से तमिलनाडु के कन्याकुमारी को 4116 किलोमीटर लंबे राजमार्ग द्वारा जोड़ना। बस ये हमारी मुख्यता जो है उत्तर पश्चिम तथा पूर्व पश्चिम गलियारे बनाने का मुख्य उद्देश्य है। ये जितने भी कॉरिडोर्स बनाते हैं इन सबके ऑब्जेक्टिव बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जो ध्यान रखना है आपको।
फिर पवन हंस कौन सी सेवा प्रदान करता है? पवन हंस वेरी इंपॉर्टेंट, मतलब कितने क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं। ये हेलीकॉप्टर सेवा, इसमें हेलीकॉप्टर सर्विस मिलती है, है ना, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, इनको ढंग से पढ़ के चल जाना बस। भारतीय रेलवे ने विविध संस्कृति के लोगों को एक साथ लाकर भारत के स्वतंत्रता संग्राम में योगदान दिया। ये जो कथन है वो किसका है? तो ये हमारे महात्मा गांधी जी का है। Indian Railways has contribute to India's freedom struggle by bringing together people of diverse culture. Uttar Paschim railway यानी जो नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वेरी इंपॉर्टेंट, अभी पीछे पड़ा था अपने, जब एक आधे क्वेश्चन को रिपीट भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। इनसेट उपग्रह प्रणाली की स्थापना कब की गई, यानी when was the INSAT satellite system established, तो वो हुई थी 1983 में। फिर देखो अगला 27वां क्वेश्चन, विश्व की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग जो है यानी कि सबसे लॉन्गेस्ट हाईवे टेन टनल जो है वो है अटल टनल, है ना, अभी भी बनी थी, बिल्कुल वेरी इंपॉर्टेंट है, विश्व की सबसे लंबी सुरंग है, राजमार्ग सुरंग है। राष्ट्रीय जलमार्ग फर्स्ट की घोषणा किस वर्ष की गई? तो वो की गई उन्नीस सौ छियासी में। अगला, भारतीय रेल की शुरुआत भारत में सबसे पहले कहां से कहां तक हुई? तो आपको सबको पता है, छोटी क्लास में पढ़ते आ रहे हैं, मुंबई, पहले बंबई थी, मुंबई से थाने के बीच 34 किलोमीटर लंबी जो है वो रेल लाइन बनी थी, 34 kilometre long rail line between Mumbai Bombay and Thane. ये हमारे भारत की रेल की शुरुआत सबसे पहले यहाँ से हुई। सदर्न यानी कि दक्षिण रेलवे का मुख्यालय, यानी जो सदर्न हेडक्वार्टर उनका मुख्यालय कहाँ पर, सीधी सी बात है, उत्तर का तो जयपुर में, इसका है चेन्नई में। फिर स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध है, ये जो स्वर्णिम है गोल्डन ट्रायंगल है, सीधी सी बात है, किससे संबंध है इसका? इसका है सड़क परिवहन से, न कि रेल से, न जल से, न वायु से, रोड ट्रांसपोर्ट से संबंध है इसका। निम्नलिखित में से किस वर्ष में पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित, तो रेडियो कार्यक्रम प्रसारित कब हुआ? तो वह आपके 1923 में। तैतीसवां, नदर्न यानी उत्तरी रेलवे का हेडक्वार्टर कहां पर है? नदर्न उत्तरी का, तो भाई नदर्न उत्तरी रेलवे का मुख्यालय अगर पूछे सिर्फ उत्तरी, तो वह नई दिल्ली, ठीक है ना। भारतीय रेल को कितने मंडलों में विभाजित किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट है, कितने मंडल्स में है? तो 16 मंडल में डिवाइड किया गया, 16, ठीक है। भारत में सर्वप्रथम रेलवे जो है किस वर्ष रेल जो है वो चलाई गई? तो वो चलाई गई 1853 में, ठीक है ना। 36वां, रेलवे पटरी की चौड़ाई के आधार पर भारतीय रेल के निम्न में से तीन वर्गों में शामिल कौन नहीं है? बड़ी लाइन है, मीटर लाइन है, मध्यम लाइन नहीं है, छोटी लाइन है। तो ध्यान रखना मध्यम लाइन जो है यानी मिडल गेज, मिडल गेज नहीं है, बाकी तीनों हैं, तो तीनों के नाम याद हो जाएंगे। बस मैं यही कह रहा हूं कि क्वेश्चन आपके बड़े भी तैयार हो रहे हैं, ठीक है।
नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर कहाँ पर है? अपन पीछे भी ले लिया कह रहे तो हैदराबाद में, एक आधा कोई रिपीट है। अड़तीसवां, ग्रामीण सड़कों के घनत्व में प्रादेशिक विषमता पाई जाती है, बिल्कुल रीजनल थोड़ा डिफरेंस पाया जाता है हमारे जो रूरल रोड्स है उसमें, क्योंकि कोई उबड़ खाबड़ हो सकती है, कोई यूं घुमाव ज़्यादा हो सकते हैं, डिपेंड करता है वो तो। आपने भी देखा होगा गाँव के अंदर कभी कभी तो क्योंकि अपने खेतों में बाउंड्री बाउंड्री घूमती है तो यूं लोगों के खेत है ना, तो यूं सड़क भी घूम रही है यूं, ठीक है। अब बताओ कि चितरंजन लोकोमोटिव वर्क्स कारखाना वेरी इंपॉर्टेंट है, कहाँ पर है भाई? ये वेस्ट बंगाल में। पश्चिम बंगाल का मतलब क्या हो जाएगा कि आपके वेस्ट बंगाल में है। चालीसवां, कोंकण रेलवे का निर्माण भारतीय रेल के द्वारा किया गया, लेकिन कब? 1998 में, उन्नीस सौ अट्ठानवे में। फिर देखो अगला, कोंकण रेलवे जो कि 760 किलोमीटर, क्वेश्चन में भी आंसर है, लंबा रेल मार्ग है, ये किसको किससे जोड़ता है? तो ये महाराष्ट्र में रोहा को कर्नाटक के मंगलोर से, सही बात है ना, बीस करेक्ट आंसर। महाराष्ट्र में रोहा को कर्नाटक के मंगलोर से ही जोड़ता है। निम्न में से एक कौन सा जल परिवहन दो प्रकारों में शामिल नहीं है? अंतःस्थलीय जलमार्ग है, महासागरीय जलमार्ग है, कोंकण रेलवे जलमार्ग नहीं है इसके अंदर। यानी कि ये पूछ रहा है कौन सा जलमार्ग परिवहन के दो प्रकारों में, तो ये तो है, लेकिन ये कोंकण रेलवे जलमार्ग जो है वो नहीं है, ठीक है ना। अंतःस्थलीय और महासागरीय जलमार्ग तो है जो हमारे परिवहन के काम आता है। भारत में वायु परिवहन का प्रबंधन किसके द्वारा किया जाता है भाई? तो किया जाता है एयर इंडिया के द्वारा, ठीक है ना, जो हमारा एयर ट्रांसपोर्ट है। निम्न में से कौन यात्रियों तथा नौभार यातायात दोनों के लिए अंतर्राष्ट्रीय वायु सेवाएं उपलब्ध कराता है? Which of the following provides international air services both passengers and cargo traffic? तो एयर इंडिया है, ठीक है ना, सबसे बड़ी कंपनी एयर इंडिया है इंडिया की। पैंतालीसवें क्वेश्चन देखो, निम्न में से कौन सी कंपनियां वायु परिवहन में शामिल नहीं है? तो देखो कौन सी सॉरी शामिल है, शामिल है पूछा है। इंडियन नेशनल एयरवेज भी है, टाटा सन्स लिमिटेड भी है, एयर सर्विसेज ऑफ इंडिया भी है, डक्कन एयरवेज भी है, उपयुक्त सभी। तो कितना बड़ा क्वेश्चन तैयार हो गया बताओ। ये मैं कहना चाह रहा हूं कि ये MCQs ना समझे आप इनको, बहुत आपके बेनिफिट यहाँ पर होने वाला है। पश्चिम भारत में एक दूसरे विस्तीर्ण पाइपलाइन का महत्वपूर्ण नेटवर्क का निर्माण किया गया था, इनमें से कौन सा है वो? अंकलेश्वर कोयली है क्या, मुंबई हाई कोयली है क्या, और हजीरा विजयपुर जगदीशपुर है क्या? तो ध्यान रखें बिल्कुल तीनों सही है। तो ये भी बड़ा क्वेश्चन तैयार हो गया, ऑल ऑफ the above. 47, Bharat में रेडियो का प्रसारण सन 1923 में किसके द्वारा प्रारंभ किया गया? तो वो किया गया रेडियो क्लब ऑफ बॉम्बे, ध्यान रखना, ठीक है ना, मद्रास दिल्ली गुजरात नहीं है। रेडियो को 1936 में ऑल इंडिया रेडियो और खाली जगह, इसे फिर कब आकाशवाणी बदल दिया? तो उन्नीस सौ सत्तावन में बदल दिया। 49, वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब हो गया, नेशनलाइज कब हो गई? तो वो हो गई उन्नीस सौ तिरपन में। ये लग चुका अर्धशतक। पचासवां क्वेश्चन, सन 1976 में टीवी को ऑल इंडिया रेडियो से निकाल कर या विगलित कर, कर दिया गया और इसे किसके रूप में एक अलग पहचान दी गई? तो आता है ना आपको डीडी, दूरदर्शन, ठीक है ना, डीडी के रूप में आपको पता है पहले रेडियो में खबरें आती थी, हम दूरदर्शन डीडी, तो ये हो गया सी इज करेक्ट आंसर है। अभी भी आती है खबरें रेडियो में, खबर अभी भी चलती है। National remote sensing sensing centre NRSC आंकड़ों का अधिग्रहण एवं प्रकरण की सुविधा उपलब्ध कराती है। ये कहाँ स्थित है? वापस क्वेश्चन वही है, घुमाया हुआ है। ये रिमोट सेंसिंग सेंटर हैदराबाद में है, बस क्वेश्चन को लैंग्वेज थोड़ी बड़ी दे दी, बाकी चीज़ वही है। इंदिरा गांधी नहर के चरण सेकंड का जो कमान क्षेत्र वेरी इंपॉर्टेंट है, कैसा था? तो सेकंड का था बालू टीलू वाला, सैंड ड्यून्स बने हुए थे। ये सारी बातें मैंने बता रखी है खैर कैनाल के अंदर। देश के पंद्रह जिलों में पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना के तहत चलाया गया? तो फिफ्थ फाइव ईयर प्लान, पांचवी पंचवर्षीय योजना। पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम में कितने जिले शामिल हैं? यानी जो अपन डिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं मैनी हिल एरियाज में, तो उसमें पंद्रह जिले शामिल है, पंद्रह है ना, पंद्रह जिले शामिल है, ठीक है। अगला देखो कि 1970 के दशक में खाली जगह जैसे वाक्यांश विकास की परिभाषा में शामिल किए। कौन कौन से वाक्यांश? कि पुनर्वितरण के साथ वृद्धि, वृद्धि और समानता, ये दोनों ही वर्ड जो हैं, यानी कि इंक्रीज विथ रीडिस्ट्रीब्यूशन और ग्रोथ एंड इक्वलिटी, ये दोनों वर्ड जो है उन्नीस सौ सत्तर दशक में शामिल किए गए। इंदिरा गांधी नहर परियोजना में कितने नहर परियोजना कितने क्षेत्र में सिंचाई सुविधा उपलब्ध करवाएगी? तो वो कराएगी लगभग 19.63 लाख हेक्टेयर, हालांकि बढ़ती रहती है लेकिन अपने इफेक्ट के अकॉर्डिंग चलेंगे अपन। इंदिरा गांधी नहर तंत्र में सभी लिफ्ट नहरें मुख्य नहर के लेफ्ट साइड या राइट साइड, तो ध्यान रखें लेफ्ट साइड में, उनका आपको अच्छे से बताया था ये भी। फिर है सूखा संभावी क्षेत्र, सूखा संभावी क्षेत्र विकास कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना के तहत चलाया गया? या drought probable area development programme चलाया गया चौथी पंचवर्षीय योजना के तहत, फोर्थ फाइव ईयर। 59 देखो, द पॉपुलेशन बम, इस पुस्तक के लेखक कौन है? एहरलिच। अब देखो साठवां क्वेश्चन, भरमौर जनजातीय क्षेत्र स्थित है। भरमौर है भाई हिमाचल प्रदेश में, कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में। एहरलिच की पुस्तक द पॉपुलेशन बम कब प्रकाशित की गई? तो उन्नीस सौ अड़सठ में। बासठवां क्वेश्चन, इंदिरा गांधी नहर के चरण फर्स्ट के कमान क्षेत्र में सिंचाई की शुरुआत कौन से दशक में शुरू की गई? तो डिकेड कौन सा था? वो 1960 का दशक था। अगला, इंदिरा गांधी नहर परियोजना का प्राचीन नाम क्या था? राजस्थान कैनाल था, बिल्कुल पहले नाम यही था। फिर मिडोस और अन्य द्वारा लिखी गई पुस्तक द लिमिट टू ग्रोथ ये कब प्रकाशित हुई? उन्नीस सौ बहत्तर में हुई।
भरमौर जनजातीय क्षेत्र किस जनजातीय समुदाय का आवास है? तो ये गद्दी, ठीक है ना, ये भी ध्यान, भील ग्रासिया मीणा ये तो राजस्थान के, वो गद्दी बिल्कुल सही है। विश्व पर्यावरण और विकास आयोग W E C D यानी world world commission for environment and development, ये जो है इसके प्रमुख कौन थे? तो नॉर्वे के प्रधानमंत्री थे ग्रो हार्लेम ब्रटलैंड। फिर इंदिरा गांधी नहर के चरण सेकंड की कमान क्षेत्र में सिंचाई की शुरुआत, सिंचाई की शुरुआत कौन से दशक में की गई? तो वो की गई 1980 के दशक में। फिर एक इंदिरा गांधी नहर परियोजना जिसका प्राचीन नाम राजस्थान नहर था, शुरुआत कंवर सेन के द्वारा की गई कब? इकतीस मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को। विश्व पर्यावरण और विकास आयोग ने अपनी रिपोर्ट और कॉमन फ्यूचर कब प्रस्तुत की थी पता है ना? 1987 के अंदर, वो अपन पढ़ा भी था पहले भी। सत्तरवां देखो, भारत में पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन में, लेकिन हमेशा ध्यान रखना वित्तीय वर्ष, भाई एक अप्रैल को क्या होता है? एक अप्रैल को वित्तीय वर्ष जो है हर हर साल है ना, वित्तीय वर्ष का मतलब होता है फाइनेंशियल फाइनेंशियल ईयर, तो ध्यान रखें फाइनेंशियल जो ईयर है वो हर बारी एक अप्रैल को लगता है, ठीक है। अगला, इंदिरा गांधी नहर हरिके बांध से निकलती है, ये बांध कहाँ है, कहाँ पर है ये बांध? हरिके बैराज, हरिके बांध ये है पंजाब में। विश्व पर्यावरण और विकास आयोग की रिपोर्ट के अनुसार सतत पोषण की डेफिनेशन पूछिए, वेरी इंपॉर्टेंट है। What is the meaning of sustainable development, किसके according? According to World Commission Environment and Development report. तो एक ऐसा विकास जिसके जिसमें भविष्य में आने वाली पीढ़ियों की आवश्यकता पूर्ति को प्रभावित किए बिना वर्तमान पीढ़ी द्वारा अपनी आवश्यकता की पूर्ति करे, मतलब वर्तमान पीढ़ी अपनी आवश्यकता में पूर्ति तो करेगा करेगा, लेकिन भविष्य में जो पीढ़ियां आ रही है उनका भी कुछ, उनको भी देखने को मिले, उनको भी कुछ देखने को मिले, मतलब उनके लिए भी कुछ बचे, उनको प्रभावित ना करे, वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है। A development in which the present generation fulfills its needs without affecting the needs of future generations. पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम को पांचवी पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया और इसके अंतर्गत कौन कौन से क्षेत्र शामिल है? उत्तराखंड शामिल है, मिकिर पहाड़ी शामिल है, असम की उत्तरी कछार की पहाड़ियां शामिल है, पश्चिम बंगाल का दार्जिलिंग क्षेत्र जिला जो है वो शामिल है, तमिलनाडु का नीलगिरी, मतलब सभी के सभी जो हैं इस the hill area development programme के अंदर शामिल है। अगला, भारत से निर्यात की जाने वाली दो महत्वपूर्ण वस्तुओं के नाम आपसे अगर पूछे तो इंजीनियरिंग सामान है, मणिरत्न भी है, आभूषण भी करते ही हैं अपन, तो उपयुक्त सभी ले लो। चलो हालांकि पूछा दो ही है लेकिन अपन तीन बता देते हैं। ये बेसिकली यहाँ से जो इंडिया से ज़्यादा जो है एक्सपोर्ट होती है, एक्सपोर्ट होती है, ठीक है ना, यहाँ से बाहर जाती है। अंग्रेजों द्वारा विकसित पत्तनों के नाम, अंग्रेजों ने कौन कौन से हमारे यहाँ पर पोर्ट डेवलप किए थे, तो मुंबई पतन भी अंग्रेजों का है और कोलकाता पतन भी अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया है। 76 देखो, भारत का अधिकतर विदेशी व्यापार समुद्र एवं समुद्र एवं वायु, क्योंकि अपना जो है कौन सा पूछा है, विदेशी व्यापार पूछा, तो विदेशी तो एरोप्लेन द्वारा या फिर जहाजों द्वारा ही जाता है। न्यू मंगलोर पतन से मुख्यतया किसका निर्यात किया जाता है, तो आयरन और का, लोहे अयस्क का। दो देशों के मध्य व्यापार क्या कहलाता है, वो कहलाता है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, इंटरनेशनल ट्रेड। जब दो देश आपस में कोई व्यापार कर रहे हैं उनको क्या कहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय। नहीं, इनमें से अनुषंगी पतन यानी कि जिसको अपन सब्सिडरी पोर्ट बोलते हैं, तो वो जवाहरलाल नेहरू पतन, नावा शेवा, हल्दिया, एनोर सभी के सभी हैं। बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। अस्सीवां देखो, कांडला पतन को विकसित करने का क्या कारण था? जो कांडला पोर्ट बनाया गया उसको डेवलपमेंट करने के पीछे क्या कारण था कि पतन को देश के पश्चिमी उत्तर पश्चिमी भाग की जरूरतों को पूरा करने के लिए, मुंबई पतन के दबाव को कम करने के लिए, बिल्कुल क्योंकि वहां पर बहुत ज़्यादा भीड़ हो गई, बहुत ज़्यादा उसका वर्कलोड बढ़ गया, इसलिए उसको भी मुंबई वाले को भी थोड़ी हेल्प हो जाएगी, इसलिए कांडला पतन का जो है विकसित करने का कारण था। अगला क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थलबद्ध पोताश्रय है? तो वह विशाखापट्टनम, यानी लैंड लॉक्ड हार्बर जब पूछे तो वो विशाखापट्टनम है। अगला, विश्व व्यापार की कुल मात्रा में भारत की अगर भागीदारी पूछे तो लगभग एक परसेंट है, ठीक है ना। भारत कितनी है? एक परसेंट है भाई सिर्फ ही। निम्न में से कौन सा बंदरगाह कृत्रिम बंदरगाह नहीं है? तो कांडला कृत्रिम नहीं है, मतलब आर्टिफिशियल कौन सा नहीं है? कांडला। बाकी तो लगभग आर्टिफिशियल है। कांडला का निर्माण अपन खुद ने किया है। भारत में निर्यातों में सर्वाधिक अंश किसका है? अगर निर्यात अपन देखें तो सर्वाधिक हम एक्सपोर्ट करते हैं भाई मैन्युफैक्चर गुड्स, यानी जो विनिर्मित वस्तुएं होती हैं उनका हम निर्यात ज़्यादा करते हैं। भारत का अधिकांश विदेशी व्यापार वहन होता है तो बेसिकली समुद्र और वायु द्वारा, जो अपन ने पहले भी ले लिया। भारत की निर्यातक वस्तु कौन सी है? मतलब भारत का जो एक्सपोर्टिंग गुड्स कौन सा है? कृषि का सामान भी जाता है, समुद्र उत्पाद, अयस्क, खनिज, विनिर्माण सामान, बिल्कुल सही बात है, सारी की सारी बातें जो हैं सही है, सारा ही हमारा एक्सपोर्ट होता है। वर्तमान में भारत में कितने प्रमुख और कितने छोटे या मझोले पतन हैं? तो ध्यान रखना वर्तमान में ट्वेल्व यानी कि बारह तो हैं हमारे प्रमुख और दो सौ छोटे। अरब सागर की रानी किसको कहते हैं? अरब सागर रानी कहते हैं बेवानंद कायल है ना, बेवानंद कायल को कहते हैं, ठीक है ना। तो 88 था ये क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी ध्यान रखना। 89 मारमा गांव पतन किस नदी पर है बताओ? तो मारमा गांव पोर्ट है वो आपके जुआरी रिवर पर है। नब्बेवां क्वेश्चन है, किन राज्यों में दो दो पतन है? पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु और कर्नाटक, ठीक है। लेकिन ध्यान रखें कर्नाटक में नहीं, पश्चिम बंगाल और तमिलनाडु में उपयुक्त दोनों है। सी इज करेक्ट आंसर है और लिखा हुआ भी है। पश्चिम बंगाल की अगर अपन बात करें, वेस्ट बंगाल की, तो वेस्ट बंगाल की अगर अपन बात करें तो यहाँ पर है कोलकाता और हल्दिया पोर्ट, ठीक है। और बात करें तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु में चेन्नई और जो आपके तूतीकोरिन, ठीक है ना, ये दो। तो समझ में आ गई। इसने पूछा था कि कौन कौन से स्टेट के अंदर दो दो पतन है, दो दो पोर्ट है, तो ये दो दो पोर्टों के नाम भी लिख दिए हैं। तो कितना गजब क्वेश्चन तैयार हो गया, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तैयार, इधर भी क्वेश्चन तैयार, ठीक है, ध्यान रखना। मार्मागांव पतन से किस देश को लोहे अयस्क का निर्यात किया जाता है? तो वो किया जाता है जापान को। अगला, न्यू मंगलोर बंदरगाह किस राज्य में बताओ, वेरी इंपॉर्टेंट है भाई। न्यू मंगलोर कर्नाटका में है क्या? कर्नाटका में है। नाइन्टी थ्री में से इनमें से प्राकृतिक बंदरगाह मतलब कौन सा जो है वो नेचुरल पोर्ट, हार्बर की जगह पोर्ट भी कह सकते हो, ठीक है ना। तो कौन सा है? कांडला है, मुंबई, कोची। कौन सा पूछा? प्राकृतिक है ना, तो प्राकृतिक में तीनों ही हो गए क्या? अभी मैंने पीछे लिया था कि कौन सा नहीं है ना, वो कौन सा क्वेश्चन था वो भी देख लेते हैं एक बार, ताकि अपना कंफ्यूजन मिट जाए। आ, ये है हो गया, विनिर्माण वस्तु हो गई, अधिकांश हो गया, ये भी हो गया। हाँ, ये कृत्रिम, कृत्रिम बंदरगाह नहीं है, तो कांडला कृत्रिम नहीं है, आर्टिफिशियल नहीं है, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। आर्टिफिशियल का मतलब है खुद के द्वारा बनाया गया भाई, इसका मतलब ये प्राकृतिक है, तो ध्यान रखें कांडला जो है खुद के द्वारा बनाया गया नहीं है, प्राकृतिक है, नेचुरल है। नेचुरल मैंने उल्टा बोल दिया तो इसीलिए मैं कंफ्यूज हो गया था, तो आपका डाउट कंप्लीट हो जाएगा अब, ठीक है ना। ये नेचुरल है मतलब जो ऑटोमेटिक बनते हैं, तो यहाँ पर भी अपना आंसर कंप्लीट हो जाएगा। भारत तो आंसर हो गया ना, तीनों ही है, कांडला, मुंबई, कोची, तीनों क्या है, ये अपने प्राकृतिक बंदरगाह है। भारत की आयातक वस्तु क्या है, मतलब कि इंडिया इंपोर्ट क्या करता है, पेट्रोलियम उत्पाद करता है, मोती बहुमूल्य रत्न करता है, उर्वरक भी करता है भाई, हम तीनों करते हैं, तीनों करते हैं, तो डी इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। उपयोग सभी, इतना हमारे माल इंपोर्ट होता है। भारत में प्रमुख बड़े पतन, अभी हम पढ़ा था बारह है, छोटे दो सौ के आसपास है। नाइन्टी सिक्स, विशाखापट्टनम बंदरगाह की क्या खास बात है भाई, वो भू आबद्ध बंदरगाह है, कृत्रिम बंदरगाह है, पृष्ठ प्रदेश आंध्र प्रदेश, ठीक है ना, बिल्कुल। तो लैंडलॉक्ड हार्बर है, ये लैंड लैंडलॉक पोर्ट है, ये इसको आप पोर्ट भी बोल सकते हो, हार्बर की जगह पोर्ट बोल सकते हो, ठीक है ना, एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग आर्टिफिशियल पोर्ट है, हिंटरलैंड आंध्र प्रदेश है, पूरी बातें सही है।
97 किस बंदरगाह का दबाव कम करने के लिए एन्नोर तथा तूतीकोरिन जो पोर्ट है उनका निर्माण किया गया? तो दिल्ली, सॉरी मुंबई, चेन्नई। तो ध्यान रखें चेन्नई का थोड़ा प्रेशर कम हो, क्योंकि वहाँ पर, क्योंकि अकेला जब रहता है तो वहाँ पर क्राउड ज़्यादा हो जाता है। इनमें से कौन सा एक प्राकृतिक और देश का सबसे बड़ा पतन है? तो मुंबई जो है वो नेचुरल भी है, प्राकृतिक भी है और सबसे बड़ा भी है। 99 भारत का सबसे बड़ा समुद्री पतन अगर आपसे पूछे तो खैर वो तो अभी पीछे लिया था, मुंबई है। सौवां क्वेश्चन देखो, हंड्रेड शतक सेंचुरी, भारत के पश्चिमी तट पर स्थित बंदरगाहों के नाम बताओ। कांडला, मुंबई, नावाशेवा, मारमा मार्मागाओ, न्यू मंगलोर और कोची उपयुक्त सभी। ये पूरे के पूरे क्या हैं? ये हमारे वेस्ट कोस्ट इंडिया के पोर्ट हैं, ठीक है ना। और आज का लास्ट क्वेश्चन देख लो, किस बंदरगाह का निर्माण मुंबई बंदरगाह का दबाव कम करने के लिए जो मैं पीछे पड़ा था, कांडला। तो कुछ चार पांच क्वेश्चन रिपीट मान के चलो, फिर भी 95 क्वेश्चन समथिंग आपके क्वेश्चन मिल गए हैं। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। अब एक पार्ट लास्ट पार्ट हो रहेगा, ठीक है ना। तो लास्ट पार्ट अपना होगा इस Indian Geography का पार्ट फाइव, उसमें ज़्यादा नहीं है, पचास इक्यावन क्वेश्चन ही है, तो उनको देख लेना खत्म, फिर ताकि अपना जो ये शानदार सिस्टम कंप्लीट हो जाएगा। क्योंकि यहीं से बड़े क्वेश्चन बनेंगे, जब एक एक लाइन से क्वेश्चन बना दिए गए हैं तो चैप्टर में बचा क्या ये बताओ, ठीक है। बाकी मेहनत आपको करनी है, इनको ढंग से पढ़ जाओगे तो बड़े भी नहीं इसे कर लोगे आप, क्योंकि बड़ों के भी छोटे बना दिए गए हैं, ठीक है ना। हालांकि बाद में बड़े भी अपन बना दूंगा मैं आपको, कल वो भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये था अपना पार्ट फोर कंप्लीट, ओके।